Stress, anxiety या फिर मनो अवसाद, यदि इन समस्याओं से आप काफ़ी समय से परेशान हैं तो ना केवल ये आपके स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव डालता है, बल्कि आपकी कंसीविंग पावर्स या फर्टिलिटी रेट्स को भी रिड्यूस करता चला जाता है। आइए जानते हैं कैसे और किस तरह से यदि आयुर्वेद के साथ इन चीज़ों का समाधान हम करते हैं तो ना केवल हमारी हेल्थ को इम्प्रूव करता है, बल्कि फर्टिलिटी रेट को या कंसीविंग पावर्स को या हेल्दी प्रेगनेंसी को अचीव करने में भी बहुत अच्छे से हेल्प करता है। मैं डॉक्टर अनुपमा शर्मा, आयुर्वेदाचार्य, गर्भ संस्कार कंसल्टेंट एंड इनफर्टिलिटी एक्सपर्ट। तो जैसे कि आयुर्वेद का जो प्रिंसिपल है या आयुर्वेद का सिद्धांत जो है वो त्रिदोष पर आधारित है, मतलब वात, पित्त और कफ, ये तीनों यदि साम्य अवस्था में या बैलेंस रहते हैं तो हमारा शरीर और मन दोनों ही सुचारू रूप से काम करते हैं। मतलब शरीर का हर ऑर्गन बहुत अच्छे तरह से काम करते हुए जो है हमें फिट और हेल्दी रखता है। लेकिन इनमें से यदि कोई भी दोष बिगड़ता है, मतलब यदि वात या पित्त या कफ, इनमें से कोई भी अपने बैरियर्स को क्रॉस करके कम या ज़्यादा की तरफ चलता है तो इसका असर हमारे ऑर्गन्स पर पड़ता है, जिससे उनके प्रोडक्टिविटी या फंक्शंस जो हैं वो उतने अच्छे से काम नहीं कर पाते और जिसका असर हमारे मन पर भी पड़ता है। जैसे कि हमने महसूस किया होगा, यदि हम कभी बीमार पड़ते हैं, एक सिंपल से एग्जांपल लीजिए कि बुखार ही यदि होता है तो भी जो है हमारा मन अच्छा नहीं होता है। मतलब कि यदि हमारा स्वास्थ्य खराब है तो उसका असर मन पर पड़ता है। तो इसी तरह से हमारा शरीर, हमारा तन और मन जो है वो कोऑर्डिनेट करके चलते हैं। मतलब यदि शरीर में कोई भी ऑर्गन या कोई भी पार्ट हमारा ठीक से नहीं काम कर रहा है या वो किसी डिजीज़ से प्रभावित हो गया है तो जो है उसके फंक्शंस बिगड़ते हैं, और जब वो बैलेंस बिगड़ता है तो हमारा मन जो है वो भी प्रभावित होता है। और जब हमारा मन प्रभावित होता है तो जो हमारा हार्मोन्स का सिक्रेशन है वो उससे प्रभावित होकर हमारे ऊपर जो है वो नेगेटिव इम्पैक्ट लाता है। और जैसे कि हमारा जो फर्टाइल रेट या फर्टिलिटी इश्यूज जो होते हैं उनका बहुत सीधा संबंध हार्मोन से रिलेटेड होता है। मीन्स यदि मन परेशान है तो हार्मोन्स का सिक्रेशन जो है वो उतनी अच्छी तरह से नहीं होगा जितना कि एक अच्छे फर्टिलिटी रेट के लिए चाहिए। तो इस तरह से शरीर और मन जो है वो आपस में कोरिलेट करते हैं। और इसके अलावा यदि हमारे हार्मोन्स जो हैं वो प्रभावित रहेंगे या नहीं, वो कि वो ज़रूरत से कम या ज़्यादा रिलीज़ होना शुरू हो जाएंगे तो एग क्वालिटी पे असर डालेगा। मीन्स जो प्रोडक्शन ऑफ ओवम या production of sperm in the males उससे प्रभावित रहेंगे और उनकी क्वालिटी जो है वो रिड्यूस हो जाएगी। तो आजकल जैसा देखा गया है कि ज़्यादातर हमारा जो लाइफस्टाइल है वो इतना हेक्टिक हो गया है या हमारा खाने पीने के तरीके जो हैं वो इतने अनहेल्दी हो गए हैं कि हमारा स्वास्थ्य पर प्रभाव डालते हैं। मीन्स हमारी हेल्थ कंडीशंस जब डिक्लाइन की तरफ जाती हैं तो डेफिनेटली उसका असर जो हमारे मन पर पड़ता है। और जब हमारा मन जो है वो प्रसन्न नहीं है तो डिप्रेशन या अवसाद की तरफ हम बढ़ते हैं और इससे अल्टीमेटली जो है हमारे हार्मोन्स का बैलेंस बिगड़ता है और हार्मोन्स का बैलेंस बिगड़ने से उसका असर जो है प्रोडक्टिविटी ऑफ एग या सीमेन या स्पर्म क्वालिटी पे जाता है। तो इस तरह से ये सब चीज़ें आपस में कोरिलेट करती हैं। इसीलिए आयुर्वेद को अपनाकर ना केवल आप एक बेहतर स्वास्थ्य बल्कि एक हेल्दी फर्टिलिटी रेट को अचीव करने में भी सक्सेसफुल होते हैं एंड इसके साथ जो है एक हेल्दी और एक संस्कारवान बच्चे को जन्म देने में भी उतने ही सक्सेसफुल होते हैं। Thank you.